नमस्कार दोस्तों, मैं जतिन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Crypto Money Mantra के एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बातचीत करने वाले हैं Bitcoin के बारे में और ओवरऑल CryptoCurrency मार्केट के बारे में भी। क्या कुछ यहाँ पर देखने को मिल रहा है हमको यहाँ पर Bitcoin के चार्ट के ऊपर, चाहे यहाँ पर बात करूँ मैं Bitcoin की, Ethereum की और बाकी सारी crypto करेंसीज की, तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी भारी गिरावट देखने को मिल रही है हमको। यहाँ पर 21,500 से लेकर 16,000 के भी नीचे तक के प्राइसेस हम देख चुके हैं यहाँ पर Bitcoin के चार्ट के ऊपर। और साथ ही साथ यहाँ पर बेहद अच्छी खासी गिरावट हमको देखने को मिली है, जो कि FTT coin है, FTX exchange का नेटिव टोकन, उसके अंदर भी काफ़ी कुछ यहाँ पर बदल चुका है मार्केट के अंदर। इन सब चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे हम आज के इस वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बारी आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल दबा लीजिएगा, बेल आइकन को भी ऐसे दबा लीजिएगा ताकि आप सारे नोटिफिकेशन मिल सके हमारे वीडियो से रिलेटेड। और साथ ही साथ इस वीडियो को ऐसे जरूर लाइक कर दीजिएगा ताकि हमको मोटिवेशन मिल सके आप सब लोगों के लिए ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर बिना वक्त गवाए चलेंगे हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर, जहाँ पर हम डिस्कशन करेंगे क्या कुछ प्राइजेस चल रहे हैं यहाँ पर मार्केट के अंदर और अब आगे क्या कुछ एक्सपेक्टेशंस हैं। तो चलते हैं फटाफट हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर। यहाँ पर हम देख सकते हैं Bitcoin का यहाँ पे प्राइस चल रहा है 16,523 का, 16,523। Ethereum का प्राइस चल रहा है 1202, मतलब कि 1202 का। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ यहाँ पर BNB के तो 279 डॉलर्स का प्राइस चल रहा है। डॉट चल रहा है यहाँ पर 5.69, 6 डॉलर के नीचे। सबसे ज़्यादा बड़ी जो यहाँ पर गिरावट है वो है FTT coin के अंदर, जो कि कुछ ही दिनों के अंदर अंदर अपनी 90% से ज़्यादा की वैल्यूएशन जो है वो लूज़ कर चुका है। तो यहाँ पर काफ़ी कुछ यहाँ पर मार्केट में बदल चुका है। काफ़ी कुछ चीज़ें जो यहाँ पर बुल मार्केट के अंदर फेवरेट कॉइन्स हुआ करते थे वो आज की डेट में रद्दी का भाव यहाँ पर मिल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो कि हमको यहाँ पर बेसिकली बातचीत करनी है आज के इस वीडियो में। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे Bitcoin के चार्ट के ऊपर। अगर हम बात करें यहाँ पर Bitcoin के यहाँ पर जो सोलह हज़ार सत्रह हज़ार छः सौ का जो बेसिकली सपोर्ट था वो यहाँ पर दो दिन पहले लूज कर दिया था। अब यहाँ पर मार्केट में क्या सिचुएशन बन रही है, मार्केट में यहाँ पर गिरावट तो आ गई है, लेकिन यहाँ पर जो हॉरिजॉन्टल सपोर्ट था वो ब्रेक हुआ है। लेकिन अब यहाँ पर उम्मीद लगाई जा रही है कि मार्केट एक बारी रीटेस्ट कर सकता है इन लेवल्स को। तो कौन से वो लेवल्स होंगे जिनको रीटेस्टिंग यहाँ पर करते हुए हम देख सकते हैं यहाँ पर Bitcoin को, तो उन सब चीज़ों के बारे में बातचीत करते हैं। देखिए यहाँ पर जो हॉरिजॉन्टल लेवल्स थे मैं उसको यहाँ पर फटाफट ड्रॉ कर लेता हूँ। तो हॉरिजॉन्टल लेवल्स करीब करीब इन लेवल्स के आसपास थे, 19,000 के आसपास, उन्नीस हज़ार, उन्नीस हज़ार दो सौ के आसपास के लेवल। मैं यहाँ पे 19,200 यहाँ पर मार्क करता हूँ क्योंकि यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लेवल को 19,200 के आसपास थे। काफ़ी बारी 19,200 के आसपास क्लोजिंग हमने देखी है यहाँ पर, जो कि यहाँ पर Bitcoin के चार्ट पे थी। अगर मैं नीचे की अगर मैं बात करूँ तो कुछ ये लेवल्स थे जहाँ पर कि बार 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 बाउंस हो रहा था मार्केट, तो ये लेवल्स बेसिकली रहेंगे 18,200 के आसपास के लेवल। तो ये लेवल्स थे जहाँ पर बार बार विक आ रही थी और ऊपर की तरफ जा रहा था, मतलब कि 18,200 से लेकर 19,200 तक के लेवल्स हो सकते हैं जो कि यहाँ पर Bitcoin रीटेस्ट कर सकता है। हो सकता है कि ये सीधा ही यहाँ पर इस जोन में चला जाए, हो सकता है कि एक बारी छोटी मोटी गिरावट और देखने को मिल जाए फिर उसके बाद जाए, लेकिन ऐसा होना काफ़ी हद तक तय माना जा रहा है कि यहाँ पर मार्केट एक बारी के लिए 19,200 तक के लेवल्स को जो है, या फिर यहाँ पर 18,200 से लेकर 19,200 तक के लेवल्स को यहाँ पर रीटेस्ट कर सकता है। इस चीज़ों के लिए यहाँ पर डेफिनेटली हम सब लोग जानते हैं कि एक बारी जब ब्रेकआउट होता है तो उसके बाद रीटेस्टिंग हो सकती है, और अगर रीटेस्टिंग हो तो वो मार्केट के लिए ज़्यादा एक तरीके से ज़्यादा अच्छा इंडिकेशन देती है, ज़्यादा हेल्दी भी होता है। ऑफकोर्स किसी भी ट्रेंड को डिसाइड करने के लिए तो हो सकता है कि मार्केट कुछ इस तरीके से आने वाले कुछ दिनों के अंदर हमको ऊपर जाता हुआ दिखे और उसके बाद रीटेस्टिंग करने के बाद फिर से यहाँ से नीचे की तरफ आ जाए। जैसा हमने पिछले वीडियो के अंदर एक्सपेक्ट किया था, जैसा हमने आप सब लोगों को बताया था कि मार्केट एक बारी पहले ऊपर की तरफ जाएगा, आप सब लोगों को याद दिला दें कि पिछले वीडियो में हमने क्या कुछ डिस्कशन किया था। और अगर मैं एक घंटे के चार्ट पर अगर आ जाऊं तो आप सब लोगों को उसी दिन ही मैंने बताया था कि देखिए यहाँ पर मार्केट पहले एक बारी ऊपर की तरफ आ सकता है 20,000 के ऊपर, फिर उसके बाद भारी गिरावट आएगी यहाँ पर जो आ सकती है बेसिकली। और वैसा ही हुआ यहाँ पर मार्केट के अंदर, हमने एग्जैक्ट उसी तरीके से देखा। यहाँ पर ये जो था ये शॉर्ट टर्म के अंदर हमको रीटेस्टिंग देखने को मिली थी। अब हम यहाँ पर लॉन्ग टर्म मतलब कि वन डे चार्ट के ऊपर हम यहाँ पर रीटेस्टिंग की बातचीत कर रहे हैं, जो कि लेवल थोड़े से ऑफकोर्स डिफरेंट है। पहले के लेवल 20,000 के आसपास थे, अभी के जो लेवल्स हैं वो यहाँ पर 18,200 से लेकर 19,200 तक के लेवल्स हैं, जो कि रीटेस्टिंग हो सकती है वन डे के चार्ट के ऊपर। और जब वहाँ पर रीटेस्टिंग होगी उसके बाद हमको फर्दर और बड़ी गिरावट हमको यहाँ पर देखने को मिल सकती है मार्केट के अंदर। So be prepared for this thing, for for this retesting. काफ़ी हद तक मार्केट नीचे गिर चुका है। अब जो लोग सोच रहे हैं वो ये सोच रहे हैं कि यहाँ पर शॉर्ट करो, सामान जितना भी उनके पास माल है वो सब कुछ चीज़ें बेच दो। तो यहाँ पर उन लोगों को भी दोबारा से यहाँ पर बताने का मौका आया है कि यहाँ पर जो शॉर्टर्स हैं उनको लिक्विडेट करने का मौका है कि जिन्होंने भी हाई लेवरेज के ऊपर ट्रेड ले रखी है यहाँ पर उनको यहाँ पर लिक्विडेट कर सकता है मार्केट। तो यहाँ पर थोड़ा सा इन सब चीज़ों के ऊपर ध्यान देंगे। यहाँ पर मार्केट एक बार ऊपर की तरफ आ सकता है। हाँ ऑफकोर्स मैं यहाँ पर आप सब लोगों को फिलहाल के लिए शॉर्ट करने की सजेशन इस पॉइंट पे जहाँ पे 16,500 16,600 के प्राइजेस चल रहे हैं, इस पॉइंट पे तो मैं डेफिनेटली आपको शॉर्ट करने की सलाह नहीं दूंगा, ना ही लॉन्ग करने की सलाह दूंगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर जो ट्रेंड है वो बेयरिश है। लेकिन यस, अगर हमको प्राइजेस ऊपर की तरफ दिखें, यहाँ पर अगर हमको 18,200 से लेकर 19,200 के बीच में अगर प्राइजेस अगर दिखें तो यहाँ पर अपने हाई को जो कि यहाँ पर था 21,500 का, वहाँ पर हमको अपना स्टॉप लॉस लेके, देखिए थोड़ा सा डीप स्टॉप लॉस होगा, ये थोड़ा सा बड़ा स्टॉप लॉस होगा। 19,200 से लेकर अगर मैं 21,500 की बात करूं तो 2,000 डॉलर हो जाते हैं, 2,000 डॉलर से भी ज़्यादा हो जा हो जाते हैं। तो उस चीज़ को हमको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि स्टॉप लॉस तो ऑफकोर्स यहाँ पर 21,500 पे ही लगेगा अगर लॉजिकल स्टॉप लॉस अगर हम बात करें तो। अगर हम उतना डीप स्टॉप लॉस अगर हम ले सकें तो ऊपर जब मार्केट यहाँ पर जाए तो वहाँ से शॉर्ट कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए मैं कहूँगा कि लॉन्ग करने की ज़रूरत नहीं है। अगर हमको एक शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी मिले, क्योंकि हमें ट्रेंड के साथ चलना है, ना कि against the trend. Against the trend अगर छोटा मोटा प्रॉफिट मिल भी जाए इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन ट्रेंड के साथ चलने में जो बेनिफिट होगा वो बड़ा बेनिफिट हो सकता है। तो उस सिचुएशन में हमको 21,500 का यहाँ पर अगर हम स्टॉप लॉस रखें, थोड़ा सा लो लेवरेज ट्रेड करें, तो उस कंडीशन में हमको दोबारा से यहाँ पे प्रॉफिट नीचे डाउनवर्ड साइड पे होते हुए दिख सकता है। क्या कुछ टारगेट्स रहेंगे वो हम प्रीवियस वीडियो के अंदर भी डिस्कशन कर चुके हैं वैसे तो, लेकिन फिर भी आप सब लोगों को बता दें कि यहाँ पर जो टारगेट्स रहेंगे, सबसे पहले तो मैं 14,000 के आसपास के लेवल्स के ऊपर नज़र रख रहा हूँ कि यहाँ पर 14,000 के लेवल्स हो सकते हैं। उसके अलावा मेरे को यहाँ पर 11,500 से लेकर 10,500 तक की रेंज मेरे को यहाँ पर दिखती है। 14,000, 11,500, 10,500, ये मेरे लिए फेवरेट लेवल्स हैं जो कि जहाँ तक मैं आने वाले वक्त के अंदर Bitcoin या फिर टोटल ओवरऑल मार्केट के हिसाब से यहाँ पे जो कंडीशन बनी हुई है उसके हिसाब से मैं यहाँ पर आते हुए प्राइसेस को देख सकता हूँ। तो ये सारी चीज़ें जो कि मेरे को यहाँ पे दिखता है। बाय चांस अगर यहाँ पर मार्केट 9800 जो कि यहाँ पर जहाँ से कि बुल रन एक्चुअली में स्टार्ट हुआ था उसके भी नीचे चला गया, तो उस कंडीशन में फिर मार्केट जो है और ज़्यादा डीप डाउन या फिर मतलब बेसिकली 7800 8000 के आसपास के लेवल्स शायद टेस्ट कर ले, लेकिन उसकी उम्मीद मेरे को फ़िलहाल के लिए कम है। मेरे यहाँ पर जो उम्मीद बनी हुई है, यहाँ पर जो बनी हुई है वो 11500 से लेकर 10500 की उम्मीद जो है मेरे लिए ज़्यादा बनती है। तो ये सारे सिचुएशन है यहाँ पर Bitcoin के चार्ट को लेके। अब अगर मैं बातचीत करूँ थोड़ा सा Ethereum के चार्ट के ऊपर, तो Ethereum यूएसडीटी का चार्ट यहाँ पर खोल लेते हैं। अब यहाँ पर भी देख लेते हैं कि क्या कुछ लेवल्स हमको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। मैं ये जो सारी लाइंस थी इसको मैं क्लियर कर देता हूँ और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये उछाल देखने को मिल रहा है। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर बारह बारह सौ बारह का यहाँ पर लेवल चल रहा है, वन टू वन टू का लेवल हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अगर मैं यहाँ पर ऊपर के लेवल्स की अगर मैं बात करूँ, जो मैक्सिमम मेरे को दिखता है वो दिखता है 1500 के आसपास का लेवल, अगर मैं इतना ऊपर अगर मैं एक्सपेक्ट करूँ तो। लेकिन हो सकता है कि इतना ऊपर ना जाए। कुछ यहाँ पर भी लेवल्स है जो कि इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं ये लेवल्स है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये लेवल कौन से है? ये है 1420 के आसपास के लेवल, राइट, जो पहले यहाँ पर सपोर्ट थे, जो कि अभी जो है यहाँ पर हो सकता है कि ये जो एरिया है 1400 से लेकर 1500 के आसपास का लेवल, ये जो लेवल है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रह सकता है। अगर यहाँ पर Bitcoin भी ऊपर जाए तो ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रह सकता है। हाँ, अगर मैं शॉर्ट टर्म की अगर मैं बात करूँ तो शॉर्ट टर्म में हमारे लिए ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, जो कि सपोर्ट की तरह यहाँ पर काम कर रहा था। तो ये लेवल कौन से थे? ये लेवल थे समवेयर अराउंड 1250 से लेकर 1350 के आसपास के लेवल, ये जो एरिया था बेसिकली। लेकिन मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि हाँ, ऐसा हो सकता है कि मार्केट यहाँ से थोड़ा सा और ऊपर की तरफ जाए और समवेयर अराउंड 1400 के आसपास के लेवल्स के आसपास जाके फिर फर्दर डाउनवर्ड मूवमेंट ले ले, जिसमें यहाँ पर थोड़ा यहाँ पर अगर मैं फिबोनाची के हिसाब से भी बातचीत करूँ तो फिबोनाची के हिसाब से भी हमको यहाँ पर अच्छी खासी रिट्रेसमेंट जो है वो आते हुए दिख जाएगी, समवेयर अराउंड 61.8 के आसपास की रिट्रेसमेंट जो कि यहाँ पे 1450 के आसपास कंप्लीट हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें जो कि मेरे को इंपॉर्टेंट लगते हैं लेवल्स, वो मैं आप सब लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। हो सकता है कि 1450 के आसपास के लेवल्स हम देख लें। अगर 1450 के आसपास के लेवल्स हम देखें तो ऊपर यहाँ पर थोड़ा सा डीप यहाँ पर स्टॉप लॉस रहने वाला है, जो कि होगा 1680 का या फिर 1700 का आप लगा सकते हैं, और वहां पर आप स्टॉप लॉस लगा के दोबारा से शॉर्ट की तरफ यहाँ पर आप ट्रेड करने के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन फिलहाल के लिए मैं आप सब लोगों से यही कहूँगा कि इस लेवल के आसपास कोई भी शॉर्टिंग नहीं बनती है। ऑलरेडी मार्केट काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है। अब यहाँ पर आनी है एक रिलीफ रैली, और रिलीफ रैली आने के बाद यहाँ पर जो है मार्केट फिर से कंटिन्यू कर सकता है नीचे की तरफ जाने के लिए, कुछ इस तरीके से, राइट, कुछ ऐसा कुछ हो सकता है। और मेरे हिसाब से जो यहाँ पर प्रीवियस लो था यहाँ पर Ethereum का, जो कि था यहाँ पर 880 के आसपास, उसको भी मार्केट यहाँ पर ब्रेक डाउन कर कर और नीचे की तरफ हमको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि इस बारी हमको 500 डॉलर के नीचे भी हमको Ethereum आता हुआ दिखे एक बारी। तो इन सब चीज़ों को हमको यहाँ पर थोड़ा सा केयरफुली ट्रेड करना है और यहाँ पर थोड़ा सा नज़र रखनी है मार्केट के अंदर कि क्या कुछ चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और यहाँ पर बातचीत करेंगे हम यहाँ पर Bitcoin डोमिनेंस के बारे में कि Altcoins कैसा कुछ परफॉर्म करने वाले हैं। वैसे तो Altcoins यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ब्लीड ज़्यादा कर रहे हैं Bitcoin से भी ज़्यादा। अगर मैं बातचीत करूं यहाँ पर Bitcoin जितना परसेंट गिरा है उससे ज़्यादा गिर रहे हैं। अभी यहाँ पर फिलहाल के लिए Bitcoin डोमिनेंस फिर भी नीचे आते हुए दिख रही है, राइट, क्योंकि Ethereum और बीएनबी स्पेशली, बीएनबी के अंदर अभी भी इतनी ज़्यादा बड़ी कोई गिरावट आई नहीं है, तो यहाँ पर इसी वजह से हमको यहाँ पर Bitcoin डोमिनेंस थोड़ा सा गिरता हुआ दिख रहा है। लेकिन अगर एक बारी बीएनबी के अंदर अगर गिरावट अगर आते हुए हमने देख ली तो उसके बाद हमको यहाँ पर ये दोबारा से ऊपर जाते हुए हमको Bitcoin डोमिनेंस देखने को मिल सकता है। तो थोड़ा सा इन सब चीज़ों के ऊपर ध्यान रखेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर फेड रिजर्व की मीटिंग भी है, तो उस सब चीज़ों के ऊपर भी हमको ध्यान रखना होगा किस तरीके का डेटा आ रहा है, क्या कुछ चीज़ें हो रही हैं, उन सब चीज़ों के हिसाब से मार्केट जो है यहाँ पर परफॉर्म कर सकता है। तो दोस्तों यही कुछ चीज़ें हैं आज के इस वीडियो के अंदर डिस्कशन करने के लिए। थोड़ा यहाँ पर ध्यान रखेंगे क्योंकि Bitcoin डोमिनेंस यहाँ पर जो है कुछ ऐसा यहाँ पर चल रहा है कि यहाँ पर सपोर्ट भी और यहाँ पर जो अगर मैं रेजिस्टेंस भी बोलूँ तो दोनों के बीच में यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। तो मार्केट में अगर यहाँ पर Ethereum और बीएनबी फॉल डाउन करते हैं ज़्यादा स्पीड से, मतलब Bitcoin से भी ज़्यादा स्पीड से, तो उस कंडीशन में यहाँ पर अभी फिलहाल के लिए जैसे 40 के आसपास चल रहा है Bitcoin डोमिनेंस, तो फिर से ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है Bitcoin डोमिनेंस। तो ये सारी चीज़ें हैं। और आप सब लोगों को एक चीज़ बता दें ज़रूर कि इस बारी यहाँ पर जो Bitcoin का जो यहाँ पर चार्ट है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, और इस बारी जो है वो एज यूजुअल पिछली बारी की तरह सिर्फ एबीसी करेक्शन नहीं है। इस बारी जो करेक्शन लेवल है वो है 1 2 3 4 5 में 1 2 3 फोर फाइव वाले डायरेक्शन में यहाँ पर है। इसका रीज़न बहुत ही साफ है। अगर मैं यहाँ पर लॉगरिथमिक चार्ट अगर मैं देखूँ और मैं यहाँ पर लॉगरिथमिक चार्ट के हिसाब से अगर मैं कैलकुलेट करूँगा तो उसमें मेरे को कुछ चीज़ें जो है वो डिफरेंट नज़र आएंगी। और आप सब लोगों को बता दें लॉगरिथमिक चार्ट के हिसाब से यहाँ पर जो है इस बारी चल रहा है। और अगर मैं देखूँ तो लॉन्ग टर्म के अंदर one two three four five यहाँ पर हो चुका है और उसके बाद जो करेक्शन आती है तो उसमें बड़े लॉगरिथमिक चार्ट के हिसाब से यहाँ पर एबीसी करेक्शन आती है कुछ इस तरीके से, A B and then C. और ए वेव के अंदर होती है पांच वेव्स, जिसका रिजल्ट हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर फाइव वेव्स करेक्शन देखने को मिल रही है। यूजुअली जो है हमको थ्री वेव करेक्शन देखने को मिलती है। अगर मैं बात करूँ ये टू सेकेंड वेव के अंदर हमको तीन, तीन बारी में करेक्शन देखने को मिली थी एबीसी। यहाँ पर फोर्थ वेव के अंदर भी हमको एबीसी करेक्शन देखने को मिली थी, लेकिन यहाँ पर इस बारी जो है यहाँ पर one two three four five देखने को मिल रही है, क्योंकि ये लॉगरिथमिक चार्ट के हिसाब से यहाँ पर जो है बड़े चार्ट पे यहाँ पर जो है यहाँ पर एबीसी करेक्शन हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। Next time that will be a B wave, जब यहाँ पर मार्केट ऊपर की डायरेक्शन में जाएगा और होपफुली यहाँ पर नेक्स्ट बुल रन के अंदर जो है ऑल टाइम हाई Bitcoin ना कर पाए। काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस भी यहाँ पर फिफ्टी फाइव थाउजेंड डॉलर से लेकर सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर्स के बीच में काफ़ी ज़्यादा हैवी रेजिस्टेंस भी देखने को मिलेगा। और उसी के साथ साथ जब बी वेव ऊपर की तरफ जाता है तो बी वेव के अंदर देखने को मिलता है ऑल्ट सीजन। चाहे अगर मैं बातचीत करूं यहाँ पर दो हज़ार सत्रह की, तो दो हज़ार सत्रह में भी हमको ये चीज़ देखने को मिली थी कि जब बी वेव ऊपर गई थी, थर्ड वेव की, सॉरी फोर्थ वेव की बी वेव ऊपर की तरफ गई थी, तब उस सिचुएशन में हमको एक बहुत बड़ा ऑल्ट सीजन देखने को मिला था। तो ऐसे ही नेक्स्ट बुल रन के अंदर हमको ऑल्ट सीजन के अंदर जो है वो देखने को मिल सकता है। इंस्टेड ऑफ कि Bitcoin अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक करे, बहुत सारे Altcoins ऐसे हो सकते हैं जो कि अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक कर सकते हैं। तो आने वाले वक्त के अंदर हम आप सब लोगों को अपडेट देते रहेंगे कि कौन से कॉइन्स है जिसके अंदर की यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। लेकिन this is not a good time to invest into the market, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर मार्केट जो अभी इस समय पे गिरावट शो कर रहा है। इसीलिए मैं आप सब लोगों से यहाँ पर कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर अगर हम Bitcoin डोमिनेंस का थोड़ा सा ध्यान दें तो Bitcoin डोमिनेंस हमको स्पेशली यहाँ पर जो है यहाँ पर नीचे की तरफ जाता हुआ जो दिख रहा है अभी फिलहाल के लिए, लॉन्ग टर्म के अंदर ये और ज़्यादा नीचे की तरफ जा सकता है अगर यहाँ पर बुल रन यहाँ पर हमको ऑल्ट सीजन का देखने को मिला बी वेव के अंदर। तो so be ready for this thing. Altcoins बहुत जल्दी एक्यूमुलेशन स्टार्ट करेंगे, आप सब लोगों को सारी information देंगे कौन से Altcoins होने चाहिए जिसके अंदर एक्यूमुलेशन करनी चाहिए, और उसके हिसाब से आप यहाँ पर आने वाले वक्त के अंदर एक बम्पर प्रॉफिट जो है वो कमा सकते हैं। तो दोस्तों यही कुछ चीज़ें हैं आज के इस वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक का बटन बिल्कुल दबा दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में, और कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको आज का वीडियो। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सब लोग बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।